Hello friends, welcome back to our channel Vidyam Academy. तो हम अपने लास्ट लेक्चर वाला कंटिन्यू करते हैं। उसमें हमने क्या देखा था कि हम थ्री स्टेप्स जो है उसको डिटेल में पढ़ेंगे। वो थ्री स्टेप्स क्या है? वो glycolysis, tricarboxylic acid cycle, electron transfer chain reaction. ये ये स्टेप्स क्यों हैं, किस लिए हैं? ग्लाइकोज ग्लूकोज के ऑक्सीडेशन के लिए हैं। और हम लोग ये सब क्यों कर रहे हैं? एनर्जी प्रोडक्शन के लिए, एटीपी के लिए कर रहे हैं हम लोग ये सब, ये तीनों स्टेप्स। अब हम वो स्टेप्स डिटेल में देखते हैं। पहले हम देखते हैं Glycolysis. Glycolysis का मतलब ही क्या हुआ? ग्लाइको ग्लूकोज, लिसिस मतलब ब्रेकडाउन। तो Glycolysis का मतलब ग्लूकोज का ब्रेकडाउन। तो अब हम शुरू करते हैं। हम ग्लूकोज, ये ग्लूकोज है, उसका ब्रेकडाउन ऑक्सीडेशन हुआ तो बनते पूरा पूरा मिला के ये सारी चीज़ें बनती हैं। Two pyruvic acid, two ATP, two NADH2 और टू मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर। मतलब एक ग्लूकोज ब्रेकडाउन होता है जब एक, तब सारी सारी जो भी बन रहे हैं वो टू मॉलिक्यूल्स बनते हैं। अब हम देखते हैं कि ग्लूकोज का ब्रेकडाउन हुआ तो पायरुविक एसिड बना, वो पायरुविक एसिड और आगे बढ़ा तो टू एसिटाइल कोएंजाइम ए बना और उसका बाय प्रोडक्ट है टू NADH2 और two molecules of carbon dioxide. इससे हमें ये और डिटेल में हमें आगे पढ़ने मिलेगा, अभी इतना इतना ही है तो इतना ही देखते हैं। तो इससे हमें अभी क्या मिल गया, टू एसिटाइल कोएंजाइम ए। अब क्या आता है सेकेंड स्टेप। सेकेंड स्टेप में ये जो ये अपने को मिला एंजाइम, वो और ब्रेक डाउन होता है, साइक्लिक प्रोसेस से और आगे स्टेप बढ़ता है। वो साइक्लिक प्रोसेस का नाम है tricarboxylic acid cycle. Acetyl coenzyme और आगे ब्रेक डाउन हुआ, क्या बना, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर, NADH2 और FADH2। हाँ, ये तो मैंने आपको बताना ही भूल गई कि साइटोप्लाज्म में हो जो Glycolysis होता है वो सेल के अंदर साइटोप्लाज्म में होता है, और ये जो ट्राइकार्बोलिक एसिड साइकिल होता है वो उसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। माइटोकॉन्ड्रिया आपको क्या पता है, power power house of the cell. तो जो Glycolysis होता है वो साइटोप्लाज्म में होता है और ये tricarbolic tricarboxylic acid cycle mitochondria में होता है। अब हम लोग को ये मिल गया NADH2 और FADH2। NADH2 और FADH2 का फुल फॉर्म यहाँ पे है निकोटिनामाइड एडेनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड और FADH2 का फ्लेविन एडेनाइन डाइन्यूक्लियोटाइड। अब हम देखते हैं कि ये आगे ब्रेकडाउन हुआ electron transfer chain reaction में। ये भी कहाँ होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। जब NADH2 आगे होगा, अब ब्रेकडाउन होगा तो थ्री ATP मिलेगा और FADH2, FADH2 से दो ATP मिलेगा। इधर हम लोग को एनर्जी मिल गई। तो अब हम लोग को पता चल गया कि माइटोकॉन्ड्रिया को power house of the cell क्यों बोलते हैं, क्योंकि इधर ही एनर्जी प्रोडक्शन होता है, इधर ही एनर्जी मिलती है। वही माइटोकॉन्ड्रिया अपनी बॉडी को एनर्जी देता है, अपनी बॉडी सेल को एनर्जी देता है और अपनी body is made up of cells.
अब ये जो रिएक्शंस हुए सारे, इनका, इसका इन शॉर्ट छोटा सा पार्ट यहाँ दिया हुआ है। ग्लूकोज ऑक्सीडेशन हुआ in presence of oxygen, anaerobic reaction हुआ यहाँ पे इन प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, याद रखना आप। और ग्लूकोज ब्रेकडाउन हुआ तो अपने को क्या क्या मिला, एटीपी मिला जिसे हम बोलते हैं एनर्जी, और वाटर भी है साथ में, वाटर। और यहाँ पे एन ए डी एच टू और एफ ए डी एच टू आगे कन्वर्ट हो गया एटीपी में, पर सी ओ टू और वाटर तो है, तो ग्लूकोज का ब्रेकडाउन हुआ तो अपने को क्या क्या मिला, carbon dioxide, water and energy. अब हम देखेंगे एटीपी, एटीपी के बारे में पढ़ेंगे। ये मैंने एटीपी का स्ट्रक्चर बनाया हुआ है। एटीपी क्या है, एनर्जी। इसमें हम देखते हैं कि एनर्जी कैसे स्टोर हुई है, क्या हुई है। पहले हम स्ट्रक्चर देखते हैं। ये एडेनाइन है, ये पार्ट एडेनाइन, ये राइबोस शुगर पार्ट, और ये तीन फॉस्फेट। फॉस्फेट फॉस्फेट्स के जो बॉन्ड्स हैं उधर एनर्जी स्टोर रहती है, phosphate bonds with more energy. जैसे ये दो बॉन्ड है, इधर एनर्जी है, जो अपनी एनर्जी यहाँ है। तो अब ये कैसे कन्वर्ट हुआ, हम लोग को इससे एनर्जी कैसे मिली, एटीपी से एनर्जी हमें कैसे मिली। जो ये फॉस्फेट बॉन्ड है वो ब्रेक हो जाता है, जहाँ मोर एनर्जी रही, जहाँ ज़्यादा, जिस बॉन्ड के तरफ ज़्यादा एनर्जी रही वो बॉन्ड ब्रेक हो जाता है और एक फॉस्फेट निकल जाता है। देखो इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, और वो फॉस्फेट निकल गया तो एनर्जी रिलीज़ हो गई, तो हमें हमारी बॉडी को एनर्जी मिली। तो अगर तीन फॉस्फेट है तो इसका नाम क्या है, एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट। और अगर दो फॉस्फेट है, एक फॉस्फेट निकल गया तो एडेनोसाइन डाइफॉस्फेट, डाई मतलब टू फॉस्फेट, ट्राई मतलब तीन फॉस्फेट। अब हम एटीपी को एनर्जी करेंसी भी बोलते हैं, ये आप याद रखना। हाँ? अब हम देखते हैं एटीपी कैसे बना है, उसका थोड़ा सा डेफिनेशन, डेफिनेशन नहीं, एक लाइन है आपके टेक्स्ट बुक में वो। ATP is triphosphate molecule form from adenosine ribonucleoside. ATP क्या है, ट्राइफॉस्फेट मॉलिक्यूल, तीन फॉस्फेट है एटी में, एटीपी में, जो बना है एडेनोसाइन, एडेनोसाइन मतलब एडेन, एडेनाइन राइबोन्यूक्लियोसाइड, राइबो ये रहा, राइबो शुगर। न्यूक्लियोसाइड क्या होता है उसका मीनिंग यहाँ देखते हैं हम लोग। अगर कोई भी स्ट्रक्चर है उसमें एक नाइट्रोजनस बेस है, वो नाइट्रोजनस बेस क्या है उसका डिटेल, डिटेल टॉपिक आप शमा खान के वीडियो में देख सकते हैं। अगर उसके साथ शुगर, शुगर भी हो तो न्यूक्लियोसाइड, नाइट्रोनस, नाइट्रोजनस बेस और शुगर, तो न्यूक्लियोसाइड। और अगर नाइट्रोजनस बेस, शुगर और एक फॉस्फेट ग्रुप भी प्रेजेंट है, फॉस्फेट ग्रुप भी प्रेजेंट है, तो वो होगा न्यूक्लियोटाइड। और इसके याद रखने का एक तरीका भी है, जैसे हम याद रखते थे कि टाइड है तो तीन, तीन, तीन चीज़ें होगी, और तीन चीज़ें आप उतना तो याद कर ही सकते हो ना यार। अब हम देखेंगे कि जब हम फास्ट रखते हैं, हमें भूख लगी होती है, हम हंग्री होते हैं, तो हम, हमें कार्बन कार्बोहाइड्रेट नहीं मिलता है। हम कुछ खाते नहीं है तो खाएंगे नहीं तो कार्बोहाइड्रेट नहीं मिलेगा अपने बॉडी को, तब क्या काम आएगा? लिपिड और प्रोटीन। लिपिड जब, अ, अपने बॉडी को यूज़ आती है एनर्जी के लिए तो वो फैटी एसिड में कन्वर्ट होती है, और प्रोटीन अमीनो एसिड में, जो आगे हो जाते हैं एसिटाइल कोएंजाइम, जो हमने स्टार्टिंग में ही देखा था Glycolysis में ये बनता है, उसके बाद वो रिएक्शन फॉलो होता है और हमें एनर्जी मिल जाता है। ऐसे हमें अगर हम भूखे हैं, फास्ट है, तो हम लोग मरते नहीं हैं ना, खाना रहता है हम लोग की बॉडी में, हम लोग ज़िंदा रहते हैं। किस वजह से? लिपिड्स और प्रोटीन भी रहती है अपने बॉडी में, जो हमने एकदम स्टार्टिंग में देखा था कि अपने पास तीन एन-, तीन एनर्जी स्टो-, प्रोडक्शन स्टोर हैं, एक, अ, कार्बोहाइड्रेट, एक लिपिड और एक प्रोटीन। तो ऐसे अपने बॉडी को एनर्जी मिलती है। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। अगले लेक्चर में हम ये क्रेब्स साइकिल्स है उसका डिटेल और थोड़ा और साइकिल्स वगैरह देखेंगे। Thank you.